सभी प्यारे छात्रों का एक बार फिर से स्वागत है और अध्याय तीन में आगे बढ़ते हुए आज हम करेंगे प्रश्नावली तीन दशमलव दो का प्रश्न क्रमांक एक का ये चौथा सवाल। इसको भी हमें प्रतिस्थापन विधि से हल करना है, तो कॉपी पेन लेकर बैठ जाइएगा। आइए शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले जो हमें दिया गया है इसको हम लिखेंगे, तो यहाँ पे हम लिखेंगे दिए गए समीकरण युग्म। तो इस तरीके से हमने लिखा दिए गए समीकरण युग्म। अब दोनों समीकरणों को लिखेंगे तो पहला समीकरण है जीरो दशमलव दो एक्स प्लस जीरो दशमलव तीन वाई बराबर एक दशमलव तीन। लेकिन हम इसे समीकरण एक नहीं बना सकते क्योंकि ये दशमलव में है, तो इसका दशमलव हमें हटाना पड़ेगा। तो कैसे हटा सकते हैं? तो इसको इस तरीके से सोचना पड़ेगा कि जैसे जीरो दशमलव दो लिखा है तो अगर हम दशमलव हटाएंगे तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं दो बटे और दशमलव का होता है एक और दशमलव के इस तरफ जितने अंक उतने जीरो, तो दशमलव के इस तरफ इस तरफ ठीक है एक अंक है ना, तो एक जीरो हम लगा सकते हैं। यानी कि हम जीरो दशमलव दो को लिख सकते हैं दो बटे दस। तो चाहे जीरो दशमलव दो लिखा है चाहे दो बटे दस लिखा है, एक ही बात है। तो अगर हम थोड़ी देर के लिए मान लें कि ये जीरो दशमलव दो एक्स जो लिखा है वो लिखा है दो बटे दस एक्स, तो फिर इस हिसाब से तो ये तीन बटे दस वाई लिखा है। अगर आप अच्छे से समझोगे तो जीरो दशमलव तीन वाई लिखा है ना, ये जीरो दशमलव तीन वाई, तो इसका भी दशमलव हटाओगे तो दशमलव का एक और दशमलव के बाद जितने अंक उतने जीरो, तो ये तीन बटे दस, तो उस हिसाब से तो ये तीन बटे दस वाई लिखा है और बराबर, और उसी हिसाब से ये तेरह बटे दस लिखा है। ठीक है, क्योंकि दशमलव का फिर से एक और दशमलव के इस तरफ जितने अंक उतने जीरो। अब यदि हमें ये दस को हटाना है तो हम पूरे समीकरण में दस से गुणा कर सकते हैं। यहां भी दस का गुणा, यहां भी दस का गुणा और यहां भी दस का गुणा, तो ऊपर और नीचे के दस कटते जाएंगे और बिना दशमलव के अभी लिख रहे हैं हम जीरो दशमलव दो एक्स, अब हम लिखेंगे दो एक्स। कब? जब दस का गुणा करेंगे पूरे समीकरण में। यहां भी दस से दस कट जाएंगे तो तेरह, मतलब दस से गुणा करने से दशमलव हट सकता है। यहां भी सेम वही कंडीशन है। तो बस आपको इतना लिख देना है कि पूरे समीकरण में, पूरे समीकरण में कितने से गुणा करना है? दस से गुणा करने पर, पूरे समीकरण में दस से गुणा करने पर। इतना लिखने के बाद आपको ना गुणा करना है ना कुछ दिखाना है, सीधा लिखो दो एक्स बिना दशमलव के प्लस तीन वाई बिना दशमलव के बराबर तेरह बिना दशमलव के। ये हो गया दस से गुणा, और इसे आप बना दोगे सीधा समीकरण एक। ज्यादा लंबा खींचने की जरूरत नहीं है। अब तथा लिखोगे बीच में, क्योंकि दूसरा समीकरण भी तो दिया गया है। तथा दूसरा समीकरण क्या है? जीरो दशमलव चार एक्स धन जीरो दशमलव पांच वाई बराबर दो दशमलव तीन। इसमें भी आप वही करोगे, पूरे समीकरण में दस से गुणा, तो यहां पे लिखोगे पूरे समीकरण में, पूरे समीकरण में कितने से गुणा करना है? दस से गुणा करने पर, ठीक है, गुणा करने पर। अब जब पूरे समीकरण में दस से गुणा करोगे तो दशमलव हटा के बस लिख दो डायरेक्ट चार एक्स प्लस ये हो जाएगा पांच बाई बराबर तेईस। ठीक है, हो गया ना सरल। अब इसको आप बना दोगे समीकरण दो। अब करना है हमें प्रतिस्थापन विधि से हल, तो हेडिंग डालेंगे प्रतिस्थापन विधि से। अब प्रतिस्थापन विधि क्या कहती है, पहले हम दोनों समीकरणों को लिख सकते हैं। पहला समीकरण है दो एक्स धन तीन वाई बराबर तेरह, ये अपना पहला समीकरण है। और दूसरा समीकरण है चार एक्स धन पांच वाई बराबर तेईस, ये दूसरा समीकरण है। अब आपको क्या करना है, प्रतिस्थापन विधि में शुरुआत कहां से करनी है, समीकरण एक से। तो आप लिखोगे समीकरण एक से। अब समीकरण एक जो दिया गया है वो पूरा लिख लेंगे, दो एक्स धन तीन वाई बराबर तेरह। अब समीकरण एक से हमें निकालना है x का मान, तो सबसे पहले y वाला जो पद होता है ना उसका पक्षांतर करते हैं। तो ये प्लस का तीन वाई है, इस तरफ आ जाएगा। तो अगले स्टेप में हम दो एक्स तो लिखेंगे, लेकिन ये y वाला पद छोड़ के बराबर तेरह लिख लेंगे।
अब ये जो बाई वाला पद है इसका चिन्ह बदल के यहां लिख लेंगे, मतलब ये इस तरफ आ गया तेरह के इस तरफ, तो माइनस का तीन बाई हो जाएगा। इसके बाद ये जो x के साथ में दो है ये गुणा में है, तो गुणा वाली संख्या कहाँ आ जाएगी, बटे में, तो x बराबर कितना हो जाएगा, तेरह माइनस तीन वाई और बटे कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा। और इसे हम बना देंगे समीकरण नंबर तीन। ठीक है, अब देखो जो समीकरण तीन होता है ना, इसमें x का पूरा मान होता है और x का मान ये पूरा समीकरण दो में रख सकते हैं। तो हम लिखेंगे कि x का मान कहां रखने पर, समीकरण दो में रखने पर, समीकरण दो में रखने पर। चलिए समीकरण दो में रख देते हैं। ये है समीकरण दो। पहले क्या लिखा है, चार, तो हमने यहां पे लिखा चार, लेकिन उसके बाद क्या लिखा है, x, तो x का तो मान ये है ना पूरा, तो कोष्टक बना लो पहले तो, और x की जगह पे पूरा मान रख दो तेरह माइनस तीन वाई और बटे कितना है दो, कोष्टक बंद कर दो। x की जगह पे जैसे ही मान रखा पूरा समीकरण ज्यों का त्यों, यानी कि प्लस पांच वाई बराबर तेईस, तो यहां पे लिख दो कि प्लस पांच वाई और बराबर कितना हो जाएगा, तेईस हो जाएगा। अब देखो यहां से दो और दो दूनी चार कट गया, ऊपर नीचे की संख्या कट जाती है, तो अब क्या बचा, दो, तो यहां पे लिख लिया दो, कोष्टक में लिखा तेरह माइनस तीन बाई, तो यहां पे लिख लिया तेरह माइनस तीन बाई और प्लस में कितना लिख लिया, पांच बाई और बराबर में कितना है, तेईस। अब देखो ये जो दो है इसका गुणा इसमें भी होगा और इसका गुणा इसमें भी होगा, क्योंकि यहां तक कोष्टक लगा है। तो तेरह दूनी छब्बीस, माइनस लगा है तो माइनस लगा देंगे, और दो तिया छह बाई, और प्लस में कितना है, तो प्लस में है पांच बाई और बराबर में कितना है, तो बराबर में है तेईस। अब संख्या संख्या एक तरफ और बाई बाई एक तरफ, तो ये संख्या अब हम अगले स्टेप में नहीं लिखेंगे, बल्कि हम बाई को लिखेंगे पहले। तो छह बाई प्लस पांच बाई, ये बाई बाई हमने एक तरफ कर लिया और बराबर तेईस तो पहले से लिखा है, लेकिन ये जो संख्या थी प्लस का छब्बीस, इसका पक्षांतर इस तरफ कर लिया तो माइनस का छब्बीस हो गया। अब देखो माइनस का छह बाई है और प्लस का पांच बाई है, तो छह में से पांच घटेंगे तो एक बाई, एक बाई आ जाएगा, और वो भी माइनस का रहेगा क्योंकि बड़ी संख्या माइनस की थी। फिर बराबर लगाएंगे और 26 में से 23 को घटाओ तो तीन बचेगा, लेकिन बड़ी संख्या का चिन्ह लगेगा, बड़ी संख्या थी 26, तो 26 का चिन्ह हो जाएगा माइनस। माइनस से माइनस दोनों तरफ से कट जाते हैं, तो बाई का जो मान आएगा वो कितना आ जाएगा, तीन आ जाएगा।
अब जो y का मान आता है वो हम कहाँ रखते हैं, समीकरण तीन में। तो अगले स्टेप में करेंगे, नेक्स्ट पेज पे लिखेंगे y का मान समीकरण तीन में रखने पर। अब जो समीकरण तीन है वो तो आप जानते ही हैं क्या है, वो मैं आपको यहाँ पे फिर से लिख के बताऊंगा ताकि समझा सकूं। समीकरण तीन ये था, तीन वाई बटे दो, ये था ना समीकरण तीन। अब इसमें हमें y का मान रखना है, तो y का मान कितना है, तीन है। y बराबर कितना निकला है, तीन है, यहां रख दो तो x बराबर आएगा तेरह माइनस तीन और y की जगह पे आप कितना रख दोगे, तीन, और बटे कितना, दो। यानी ये जो समीकरण तीन में रखने पर के बाद आप सीधा ये स्टेप लिखोगे, ये बीच का समझाने के लिए लिख दिया था। आगे देखो कि x बराबर आएगा तेरह माइनस तीन त्रिका नौ और बटे कितना आ जाएगा, तो बटे दो आ जाएगा। तो x बराबर कितना आ जाएगा, तेरह में से नौ घटा दो तो नौ चार तेरह, यानी कि चार बचेंगे और बटे कितने, दो, दो दूनी चार। तो जो x का मान आएगा वो कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा। ठीक है, तो y का मान तीन तो x का मान दो, तो लिखेंगे अतः x बराबर दो कॉमा y बराबर तीन, समीकरण युग्म के हल है, समीकरण युग्म के हल है। ठीक है, प्रतिस्थापन विधि बन जाएगी। अब अच्छे से नोट कर लो और अपनी कॉपी में उतार लो। जो भी फेयर रजिस्टर आपने बनाया है उसमें आप सिस्टमैटिक तरीके से लिख सकते हो, वीडियो को पॉज कर करके। इसके बाद यहाँ पे, इसके बाद यहाँ पे, फिर यहाँ पे, यहाँ पे, फिर ये। आगे के वीडियोस देखने के लिए आप प्लेलिस्ट जरूर चेक करें जो आपको यहाँ पे दिख रही है या फिर आपको डिस्क्रिप्शन में दी गई है। तो आप क्रमानुसार कंप्लीट कर पाएंगे मैथ और अपनी पढ़ाई को और अच्छा बना पाओगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में नेक्स्ट सवाल के साथ। Thank you.